तीन दामाद की सास पाठवान कावेरी जी के पति का दिहान दुए काफी वक्त हो गया था कावेरी जी की तीन बेटियां थी इशा, मोहिनी और सुहाना तीनों ही काफी होश्यार और नौकरी करने वाली थी लेकिन उन तीनों से कावेरी जी इतना प्यार करती थी जब भे तुम्हारी शादी के बारे में सोचती होना बड़ा डर लगता है। जब देखे तो ये भी गलत होगा और मैं ऐसा कुछ नहीं चाहती। लेकिन तुम तीनों से दूर होने के बारे में सोचती हूँ तो अजीब सा लगता है। लेकिन ममी हम आपको इस तरह अकेला छोड़कर नहीं जा सकते। एक काम करते हैं ममी शादी की बादना आप मेरे साथ मेरे सिसराल में चलना और मेरे साथ ही रहना। अच्छा और तेरी सास मुझे रहने देगी तेरे सिसराल में अरे बेटा वहाँ ऐसा नहीं होता। बेटी की मा कभी अपनी बेटी के सिसराल जाकर नहीं रह सकती। एक काम करते हैं मा, आप पीशा और सुहानी की शादी करती जीए और मैं हमेशा आपका बेटा बनकर आपके साथे रहूंगी, मुझे नहीं करनी शादी। अरे मेरी बेटिया मुझे से कितना प्यार करती हैं, मेरी वज़े से अपनी पूरी जिन्दगी दाओं पर लगाने को तयार हैं। लेकिन मैंने न, इससे भी एक अच्छा उपाय सूचा है। क्या ममी, अगर आपकी पास कोई सिलूइशन है, तो फिर क्यों परिशान हुआ आप, बताइए क्या करना चाहती हैं। मैंने सोचा है कि अखबार में इश्तिहार दे कर, तुम तीनों के लिए तीन घर जमाई दामा ढूंड लूगी। वैसे भी नौकरी तो तुम तीनों अच्छे से कर लेती हो, कमा भी अच्छा खासा लेती हो, कोई भी लड़का तयार हो जाएगा तुम से शादी करने के लि बिल्कुल, आज आफिस जाते वक्त मैं ये काम कर दूंगी। मेरा तो घर जमाई बनने का मकसद ही यही ता, कि कमाने वाली बीबी मिल जाए। बाहर जाकर काम करने से तो मेरा दिल गब रहता है, घर का कोई काम है तो बता दीजी मुझे। अगर ऐसी बात है तो शाम का खाना बनाओ, मेरी बेट या नौकरी से ठकी हारी आती है। बस ये बाहर धूप में निकलना, रास्ते में जाना, नौकरी करना, ये सब मुझ से नहीं होता। बिल्कुल ठीक कह रहा है सुमित, अरे गर्मी में, बारिश में, सर्दी में घर से निकल कर जाना, और उदर बाउस की चिक चिक सुनना, इससे बढ़िया तो ये कि मैं घर में जाडू पोचा कर लूँ, ठीक है फिर तुम जाडू पोचा करना, अविनाश शाम का खाना बनाए मेरे तीनों दामाद घर संभालेंगे, और बेटियां नाकरे करेंगी, अगले दिन सुबा के वाक्त, मम्मी मुझे ओफिस के लिए देर हो रही है, नाश्ता चाहिए, अरे उस विवेक से कहा तो था कि सुबा का नाश्ता उसे उठकर बनाना है, अभी जाकर देखती हूँ, क्या कर रहा है विवेक, अभी तक सोया हुआ है क्या, सुबा के दस बच गया है, सोने दीजिये न मम्मी जी, क्या हमेशा हिटलर की तरहाँ में डंडा लेकर गड़ी रहती है, मैंने कहा सीधे उठकर खड़े हो जाओ, और जाकर नाश्ता बनाओ, लेकिन मम्मी जी, जाने में देर हो रही है, कुछ दिर के बाद, हे भगवान, दोपैर के बारा बज़े हैं, लेकिन घर इतना गंदा पड़ा है, सुमित से कहा था मैंने समय पर जाड़ू पोचा कर देना, सुमित, कहा हो तुम, क्या हुबा मम्मी जी, सुबा की चाई तो पीने दीजे, आप भी आद करती हैं, चिला ती ही रहती है, यह सुबा की चाई है, या दोपैर की चाई, अगर तुम बारा बज़े उठकर सुबा की चाई पीोगे, तो क्या शाम का खाना रात के तीन बज़े खाऊओगे, ममी जी चिला ये मत बता ये बात क्या है अरे बारा बच चुके हैं अभी तक जाडू पोचा नहीं हुआ घर में देखो कितनी गंगी है अच्छा अच्छा तो आप इसलिए परिशान है क्या है न ममी जी आज मेरे हाथ में दार्द हो रहा है रात को उल्टी करवट से सो गया था आथ हिलाया भी नहीं चाह रहा कौन से हाथ में दर्द है दामाज जी इस सिद्धे हाथ में ममी जी हाथ हिल भी नहीं रहा है वीवेक सुन लिया तुमने सुमेद के हाथ में इतना दर्द है के बेचारे का हाथ भी नहीं हिल रहा आज तो ये खाना भी नहीं खा पाएगा तो एक जन का खाना काम ही बनाना ठीक है ममी जी अरे ने ने ममी जी मेरे कहने का मतलब वो नहीं था मेरा मतलब है खाना तो खाऊंगा ना अरे लेकिन कैसे हाथ तो हिल भी नहीं रहा है अरे मम्मी जी आपको ना किसी जेल में जेलर होना चाहिए था बिकार में हमारी सास बनकर जिंदगी खराब करी है अरे लगाता हूँ पोचा एक बेचारा घर जमाई और कर भी क्या सकता है शाम को जब ईशा, सुहाना और मोहिनी आफिस से लोट कराती है मम्मी शाम की खाने में क्या बना है? अब यह तो तेरे पते को ही मालूम होगा ना पिटा उस तेहीं खाने के जिम्मेदारी ली थी लगता है मम्मी आपने ये घर जमाई वाला तरीका अपना कर मुसीबत मोल ले ली है आपके तीनों घर जमाई कितने आलसी हैं? मेरे वाले को देखो, दपैर के बारा बजे सुबह की चाय पीता है और काम क्या करना चाहता था? घर का जाड़ू पूछा मम्मी बता रही थी कि आज उसने घर का जाड़ू पूछा शायम की पांच बजे किया था अब क्या बताओं बेटा, सुबह से हाथ दर्द का बाना करके बैठ गया था कहता है हाथ में बहुत दर्द हो रहा है, हिला भी नहीं जा रहा सब बहाने मम्मी, ये तीनों घर जमाई मिल करना बस बैठ कर खाना खाना चाहते हैं काम धाम तो बिल्कुल नहीं करना चाहते हैं लेकिन ऐसे काम नहीं चलेगा ना, मुझे इन तीनों को सबक सिखाना ही पड़ेगा अरे तो मम्मी आप हिटलर से कमें क्या, आपने जब हम तीनों को सबक सिखा सिखा कर इतना लायक बना दिया तो इन तीनों नालायक दामाद को भी आप कुछ न कुछ तो बनाई देंगी हाँ मम्मी, बस अपने अंदर के हिटलर को बाहर लाईए और अपनी तीनों दमादों को अच्छी तरह से सबक सिखाईए रही बात आपकी बेटियों की तो हम तीनों तो हमेशा से आपकी साथ है अरे लेकिन बिटो इस काम के लिए तुम तीनों को महनत करनी पड़ेगी कैसी महनत ममी, ओफिस में तो वैजी बहुत महनत करते हम तीनों अरे अप प्रेगनंट हो जाओ, प्रेगनंजी का बहाना बना कर कैदो कि तुम तीनों ने नौकरी छोड़ दी है दो साल के लिए और जब घर में खाने के पैसे नहीं होंगे तो अपने आप काम पर जाएंगे ये तीनों वाओ मम्मी क्या आइडिया दिया है मैं तो कली जाकर कहने वाली हूँ कि मैं प्रेगनेंट हो गई हूँ फिर देखना कैसे मेरा पती अविनाश पाग भाग कर काम पर लग जाएगा और फिर दो दिन के बाद सुमित मैं ना प्रेगनेंट हूँ और इसलिए अगले दो साल के लिए मैं ना अपनी जॉब छोड़ने का फैसला ले लिया है विवेक पापा बनने वाले हो तुम अब से ना तुम्हें आफिस जाना होगा क्योंकि मैं तो दो साल के लिए छुट्टी पर चली गई हूँ आविनाश अब तुम्हें जिम्मेदारी संभाल लेनी चाहिए मनना ये घर कैसे चलीगा हम दोनों मम्मी पापा बनने वाले हैं लेकिन कावेरी के तीनों आलसी दामादों पर अपनी बेवियों की बात का कोई असर नहीं हुआ दीरे-दीरे कावेरी ची को चिंता होने लगी क्योंकि उनके प्लान के हिसाब से तीनों बेटियों ने ओफिस जाना बंद कर दिया था आखिर क्या तरीका अपनाएंगी कावेरी अपने आलसी दामादों को काम करना सिखाने के लिए जानने के लिए सुनिए इस कहानी का पार्ट टू झालसी दानने के लिए सुन जाना बंद कर दिया तरू आखिर मत था बंद कर दो दो यज तो झालसी दो